गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आज है 31 अगस्त 2020 और आज मैं आपके लिए यहाँ पर हल करने वाला हूँ bstc 2020 का paper. क्लियर फ्रेंड्स, यहाँ पर आप क्वेश्चन देखेंगे सभी सब्जेक्ट से, english से, हिंदी से। क्लियर है फ्रेंड्स, इसके बाद में आप राजस्थान gk हो गया, टीचर एप्टीट्यूड हो गया और रीजनिंग, सभी के क्वेश्चन यहाँ पर जो अभी तक मेरे पास में क्वेश्चन आए हैं उनको मैंने हल करने का यहाँ पे प्रयास किया है। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, एन यूरोपियन, यानी कि यूरोपियन से पहले कौन सा आर्टिकल लगेगा, ये क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा एन। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन आप यहाँ पे देखेंगे, मेलेसी का विलोम शब्द पूछा था, यानी कि इसका एंटोनिम्स पूछा था। तो मेलेसी का जो विलोम शब्द होता है वो होता है यहाँ पर
बेनवोलेंस।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर था जो रीजनिंग में क्वेश्चन पूछा गया था, वो math से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। कोई व्यक्ति अपनी आय का 25% यानी कि पंद्रह सौ रुपए खर्च करता है तो उसकी आय कितनी होगी। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे होंगे 25% खर्च कर रहा है, यानी कि 25% यानी कि उसका वन बाई फोर्थ है वो कितना है यहाँ पर पंद्रह सौ रुपए है। तो टोटल उसकी आय पूछी थी, क्लियर है, यानी कि एक्स करेंगे यहाँ पे और ये यहाँ पे आ रहा है पंद्रह सौ, तो अगर आप यहाँ पे एक्स निकालेंगे तो आ जाएगा यहाँ पर छह हजार, तो इसका आंसर आएगा छह हजार। तो उस व्यक्ति की आय थी छह हजार। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन रैंकिंग से था, एक कक्षा में उनचास विद्यार्थी हैं तो मोहन की आगे से अठारहवीं रैंक है तो पीछे से कौन सी रैंक होगी। तो आप पढ़ के गए होंगे friends, I hope left plus right minus one बराबर टोटल होता है फ्रेंड्स। तो इस फॉर्मूले से आपने यहाँ से निकाले होंगे तो इसका जो आंसर आएगा थर्टी टू। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर यहाँ पे रीजनिंग का था, जैसे कुत्ता घर में रहता है उसी तरह से चिड़िया का पूछा गया था तो पिंजरे में, या फिर चिड़िया का पिंजरे में देकर आपको कुत्ते का पूछा गया था। ये मेरे को एग्जैक्ट ध्यान नहीं, जैसा क्वेश्चन मेरे को भेजा है वैसा मैंने आपको बता दिया है। या तो इसका आंसर घर था या फिर पिंजरा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान से संसद में कितने लोग जाते हैं। तो राजस्थान से संसद में टोटल 35 लोग जाते हैं। बहुत सारे फ्रेंड्स इसमें 25 में आंसर करके आए होंगे। ये आपको याद रखना चाहिए कि जो संसद की बात कर रहा है तो संसद में आपके पास में लोकसभा प्लस राज्यसभा दोनों आती है फ्रेंड्स। तो लोकसभा में अपने पास में 25 और राज्यसभा में 10, तो टोटल यहाँ पे 35 कैंडिडेट जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान के साथ सबसे कम अंतरराष्ट्रीय सीमा किसकी लगती है? तो बीकानेर की लगती है सबसे कम। नेक्स्ट यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया था ये आपका वन वर्ड से संबंधित था friends. A person who chosen to decide dispute, यानी कि एक आदमी जो डिस्प्यूट में अपने बीच में जो मध्यस्थता करता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको english में आर्बिट्रेटरी कहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन था, ये मॉडल से क्वेश्चन था, ही is so young, ये ब्लैंक दिया हुआ था और आगे था स्विमिंग, तो इसका जो आंसर है वो था can not. Next question था, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो एग्जैक्ट तो दस पॉइंट इकतालीस है, पर जैसा मेरे को लोगों ने बताया कि वहां पे ग्यारह प्रतिशत इसका आंसर दिया हुआ था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह प्रतिशत। दो हजार ग्यारह की जनगणना के अनुसार सबसे कम साक्षर जिले कौन से हैं, यानी कि दो वहां पे जोड़े में पूछे गए थे, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जालोर और सिरोही।
इससे अगला क्वेश्चन था, भोराट का पठार स्थित है, तो जो बोराट का पठार है वो स्थित है आपका उदयपुर और राजसमंद के बीच में। राजस्थान में कितने राजस्थान से कितने राज्यों की सीमा लगती है? तो राजस्थान से टोटल पाँच राज्यों की सीमा लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, गोदान उपन्यास किसका है? तो ये बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास है, गोदान है ये मुंशी प्रेमचंद का उपन्यास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का लिंगानुपात है, तो राजस्थान का जो लिंगानुपात है वो है 928। कालीबंगा कहाँ स्थित है? बहुत ही इजी क्वेश्चन था, तो कालीबंगा हनुमानगढ़ ज़िले में स्थित है। इसके बाद में ये बंगाल लिखा हुआ फ्रेंड्स, बंगाल की खाड़ी में कौन सी नदी संबंधित नहीं है? तो जो बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती, इन नदियों का फ्रेंड्स यहाँ पे वैसे समूह पूछा गया था, तो पर इसका जो एक आंसर तो माही था, बाकी पता नहीं है ऑप्शन में क्या दिया हुआ था। नेक्स्ट है, राजस्थान आवासन मंडल की स्थापना कब हुई? तो 1970 में राजस्थान आवासन मंडल, इसको english में हाउसिंग बोर्ड बोलते हैं फ्रेंड्स, तो हाउसिंग बोर्ड की स्थापना 1970 में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन था, कोटा चित्र शैली का स्वर्णिम काल कहा जाता है, तो कोटा चित्र शैली का स्वर्णिम काल उम्मेद सिंह के समय को कहा जाता है। फ्रेंड्स ये आप जो आप वीडियो देख रहे हैं अभी, ये जीटा live चैनल के ऊपर देख रहे हैं फ्रेंड्स, और जीटा live चैनल के ऊपर आपको जो राजस्थान gk से संबंधित जितने भी क्वेश्चन है जो परीक्षाओं में आए हुए हैं उन सभी का यहाँ पर हल कर दिया जाता है जैसे ही आपका एग्जाम फिनिश होता है। तो जब भी कभी आपको अगर आंसर की या फिर पुराने paper देखने हो तो आप जीटा live चैनल को विजिट करें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले जो आपके आने वाली परीक्षाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान्हड़दे प्रबंध के लेखक कौन थे? जैसा ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स यहाँ पे चार बुक के नाम देकर उनके राइटर यानी कि उनके लेखक उनको मिलवाया था, तो अगर आप देख सकते हैं उसमें से एक यहाँ पे मेरे को बताया, जैसा कि कान्हड़दे प्रबंध का मुझे याद है पद्मनाभ इसका लेखक है। बाकी तीन ऑप्शन क्या थे, I hope किसी बच्चे को याद हो तो वो कमेंट में नीचे डाल दे, उसका आंसर भी मैं बता दूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, दर्रा जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो ये कोटा में स्थित है। चंद्रावती यानी कि किस वन से संबंधित है? सॉरी, चंद्रावती जो ये वंश है ये कहाँ से संबंधित है? तो ये आबू के परमारों से संबंधित है। नेक्स्ट था, कुंभा के समकालीन दिल्ली का शासक कौन था? तो सैयद लोदी था, नाम इसका लोदी और सैयद इसका वंश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामोद के महल कहाँ स्थित है? तो सामोद के महल जयपुर में स्थित है। झामर कोटड़ा की खान से क्या निकाला जाता है? तो झामर कोटड़ा जो कि उदयपुर में है, यहाँ से रॉक फॉस्फेट निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरोही प्रजामंडल के संस्थापक कौन था? तो गोकुल भाई भट्ट सिरोही प्रजामंडल के संस्थापक हैं। कालीबंगा की खोज का श्रेय किसको है? तो ए घोष यानी कि अमलानंद घोष को इसका श्रेय जाता है। राजस्थान के मंत्रिपरिषद में कितने मंत्री हो सकते हैं? तो राजस्थान के मंत्रिपरिषद में टोटल तीस मंत्री यहाँ पे हो सकते हैं। फ्रेंड्स ये जो मंत्री हो सकते हैं इसका मैं आपको बता दूँ लॉजिक क्या है, जितनी भी विधानसभा की सीट होती है उन सीटों का पंद्रह प्रतिशत मंत्री हो सकते हैं। तो राजस्थान में बात करूँ तो 200 विधानसभा की सीटें हैं, इसका जब आप पंद्रह प्रतिशत निकालोगे तो कितना आएगा, थर्टी आएगा। तो राजस्थान में अधिकतम मंत्रियों की संख्या कितनी हो सकती है, थर्टी। आप इसको याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन मेरे को बताया कि जलागीत किससे संबंधित है, मुझे तो ये समझ नहीं आया। जिस बच्चे को अगर इसका आंसर कुछ पता हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दे फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबाई का संबंध किस स्थान से था? इजी क्वेश्चन था, रास्तापाल जो कि डूंगरपुर में स्थित है। राजस्थान में 200 विधानसभा की सीटें कब की गई, यानी कि कौन सी विधानसभा के सत्र से की गई? तो ये छठी विधानसभा में की गई है 200 सीटें।
सबसे ज़्यादा साक्षर जिला कौन सा है तो कोटा है और इसकी जो साक्षरता दर है वो सेवेंटी सिक्स पॉइंट सिक्स प्रतिशत, इसको भी आप याद कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन था, किस लोक देवता की पत्नी शहीद हुई? तो इसका आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे तेजाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन था, english का क्वेश्चन था, रिस्ट्रेन का मतलब क्या होता है? तो रिस्ट्रेन का जो मतलब था वो था कंट्रोल करना। एक जगह अगला जो क्वेश्चन, तीनों क्वेश्चन यहाँ पे मुहावरों से संबंधित है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे उनके आंसर आपके लिए लिख दिए गए हैं। एक मुहावरा था यहाँ पर एक एक दो ग्यारह होना मुहावरे का अर्थ क्या है? इसका मतलब होता है संगठन में शक्ति। और एक जो मुहावरा था उसका जो आंसर था यहाँ पर अंधे का सहारा, क्लियर है, और एक था सोने पे सुहागा, ये दो उसके आंसर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था अग्नि का पर्यायवाची क्या नहीं है, तो मेरे को इसके ऑप्शन नहीं मिले, पर पूछा गया था कि निम्न में से कौन सा अग्नि का पर्यायवाची नहीं है। अगला क्वेश्चन था एक पासे में सम संख्या आने की प्रायिकता क्या होती है? फ्रेंड्स आप याद रखिए, सम पूछे चाहे विषम पूछे, दोनों की प्रायिकता वन बाई टू होती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे रीजनिंग में कैलेंडर से पूछा गया था कि 1990 का जो कैलेंडर है वो कब रिपीट होने वाला है, यानी कि वापस से कब आएगा, तो ये होने वाला है 2001 में, इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था भारत सभा की स्थापना कब हुई? तो भारत सभा की स्थापना 1926 में भगत सिंह के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति यानी कि जगह पूछी गई थी कहां पर हुई, तो नसीराबाद से हुई थी। वैधशाला कहां पर स्थित है? ये पांचों सिटी के नाम दिए गए थे, जो टोटल वैधशाला है ये पांच जगह पे है जो सवाई जयसिंह ने बनवाई थी। ये है उज्जैन, बनारस, दिल्ली, जयपुर और आगरा। नेक्स्ट था यहाँ पर वाघ जल का, यानी कि ये पूछा हुआ था, वाघ जल दे रखा था, इसका संधि विच्छेद पूछा था फ्रेंड, तो इसका संधि विच्छेद ये हो जाएगा। याद होना चाहिए कि जो तीसरा जो लेटर होता है वो किसमें, पहले लेटर में आ जाता है, यानी कि ग है वो किसमें आ जाएगा, वो कै में आ जाएगा जब आप उसका संधि विच्छेद करोगे तो। तो ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट था निरोग, यानी कि निम्न में से कौन सा सही लिखा हुआ है, यानी कि शुद्ध पूछा था तो निरोग ये बिल्कुल सही है, निरोग में बड़ा नी आता है, क्लियर है। और जब अपने इसका अलग से लिखते हैं तो ये इस तरह से लिखा जाता है नी प्लस रोग, और जब इसका संधि एक जगह करते हैं तो ये बड़ा नी बन जाता है, तो राइट आंसर इसका होगा निरोग। नेक्स्ट क्वेश्चन था एक अक्टूबर को सोमवार है तो 20 दिन के तीन दिन बाद क्या होने वाला है, तो आप यहाँ पे कर सकते थे फ्रेंड्स 20 दिन के तीन दिन बाद 20 यानी कि प्लस तीन यानी कि टोटल 23 हो जाएगा। 23 को जब आप सात से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे दो आने वाला है, तो यानी कि आपको सोमवार में क्या देने थे, दो अंक जोड़ देने थे यहाँ पर, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, बुधवार। नेक्स्ट था ग्राम पंचायत का मुखिया कौन होता है, तो ग्राम पंचायत का मुखिया ग्राम सेवक होता है। फिर यहाँ पे चार वाद्य यंत्र देकर उनमें से पूछा गया था कि निम्न में से कौन सा अलग है, तो उसका आंसर आ जाएगा बांसुरी। जो बाकी तीन वाद्य यंत्र दिए गए थे वो तार वाले वाद्य यंत्र जिनको तत्व वाद्य यंत्र बोलते हैं, और बांसुरी ससुर होता है, यानी कि सुर यानी कि फूंक देके बजाया जाता है, तो इसका आंसर बांसुरी था। अगला है मांडवा क्यों प्रसिद्ध है, तो मांडवा हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है। अगला जो एक क्वेश्चन था उसका आंसर था बैट फ्रेंड्स। यहाँ पे टोटल जितने भी डिजिट दिए हुए थे वहां पर, यानी कि जैसे अगर अपन लिखे यहाँ पर, जैसे यहाँ पर डी ओ जी लिखते हैं तो यहाँ पे सम किया हुआ था फ्रेंड्स इन सबका, यानी कि डी अपने चार नंबर पे आता है, ओ पंद्रह नंबर पे आता है, जी यहाँ पे अगर मैं बात करूं सेवन नंबर पे आता है, तो इन सबको जोड़ा हुआ था, इस तरह से क्वेश्चन में दिया हुआ था। और बैट का आपसे पूछा गया था फ्रेंड्स, तो बैट का जो आंसर होगा वो होगा ट्वेंटी थ्री।
इससे अगला था, भील सबसे ज़्यादा किस दिशा में पाए जाते हैं राजस्थान के? तो भील हमेशा दक्षिणी दिशा में, हमेशा नहीं सॉरी भील राजस्थान के दक्षिणी दिशा में पाए जाते हैं सर्वाधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ में, विजय स्तंभ और इसके साथ में दूसरा जो पूछा था, वो पूछा था कीर्ति स्तंभ। विजय स्तंभ और कीर्ति स्तंभ दोनों कहाँ पर स्थित है? चित्तौड़गढ़ में स्थित है। अगला क्वेश्चन था 500 से ज़्यादा जनसंख्या घनत्व राजस्थान में किस ज़िले का है? तो उनमें से जो सेट था, उसका जो राइट आंसर होने वाला था, वो था दौसा और जयपुर। अगला क्वेश्चन, ये टीचर एप्टीट्यूड के क्वेश्चन थे। शिक्षक को समाज में स्थान बनाने के लिए यानी कि क्या काम करने चाहिए, इसके चार ऑप्शन थे, एग्जैक्ट ऑप्शन नहीं मिले। क्लियर है? आगे कुछ हैं उनके मैं आपको बताने वाला हूँ, इसका आप देख ले फ्रेंड्स, अगर किसको आंसर पता हो तो, या फिर इसके जो चार ऑप्शन पता हो तो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, मैं आंसर आपको बता दूँगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, क्या आप अपने बेटे को शिक्षक बनाना चाहेंगे? यानी कि पूछना चाह रहे हैं कि आप अपने बेटे को शिक्षक बनाना चाहेंगे, चार ऑप्शन थे, तो इसका जो राइट आंसर था वो था जी हाँ, अगर उसकी रुचि होगी तो मैं उसको शिक्षक बनाना चाहूँगा। क्लियर है? यानी कि उसमें इस तरह से आप पैसों के लिए बनाना चाहते हो, ये एक अच्छी जॉब है, यानी कि ये सब कुछ नहीं होने वाला, इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? अगर उसकी रुचि होगी तो मैं उसको शिक्षक बनाऊँगा। अगला था, आप क्यों शिक्षक बनना चाहते हैं? ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था। इसके बाद में था, कोई बच्चा आपकी कक्षा में लेट आता है तो आप क्या करेंगे? तो आप उसके, उसकी प्रॉब्लम पूछेंगे कि वो लेट क्यों आता है। अगला था, कोई बच्चा आपके घर की समस्या बताता है तो आप क्या करेंगे? तो इसमें भी यथासंभव उसको कोई भी उपाय बताएँगे उस समस्या से संबंधित। अगर उसकी जो समस्या, अगर आप उसका उपाय कुछ बता सकते हैं तो उस बच्चे को उसका समस्या का समाधान बताएँ। अगला था, आपके दोस्त का बच्चा आपकी कक्षा में है तो आप उसके साथ कैसा व्यवहार करेंगे? उसका, उसके साथ भी सभी बच्चों के जैसा व्यवहार करेंगे, उसको अलग से कोई ट्रीटमेंट नहीं देंगे अपन। अगला क्वेश्चन है, शिक्षक को विद्यालय में जल्दी क्यों आना चाहिए? तो शिक्षक को विद्यालय में इसलिए जल्दी आना चाहिए क्योंकि अगर शिक्षक ही लेट आएगा तो सभी बच्चे भी लेट आएँगे। यानी कि शिक्षक क्या है, एक मार्गदर्शक की भूमिका निभाता है बच्चों की लाइफ में, इसलिए उनको क्या आना चाहिए, जल्दी आना चाहिए। आपने कक्षा में प्रश्न पूछा, किसी ने सही जवाब नहीं दिया तो आप क्या करेंगे? तो इसके लिए आप एक ही अच्छा सोल्यूशन है, जिस टॉपिक से संबंधित तो क्वेश्चन था और जिसका बच्चों ने जवाब नहीं दिया तो आप क्या करेंगे, उस टॉपिक को दोबारा से बच्चों को पढ़ाएँगे, क्योंकि वो टॉपिक किसी को भी समझ में नहीं आया। क्योंकि ऐसा तो नहीं हो सकता कि सभी बच्चे पढ़कर नहीं आए हो, है ना, दो चार बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो पढ़ के नहीं आए हो, पर अगर सभी को नहीं आ रहा तो इसका मतलब क्या हुआ, वो टॉपिक बच्चों को समझ में नहीं आया, तो आप उसको दोबारा से बच्चों को पढ़ाएँगे। I hope friends आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके पास में और भी कोई ऐसे क्वेश्चन है जो bstc के paper में आए हैं तो आप उनको क्या कर सकते हो, आप उनको यहाँ पे कमेंट बॉक्स में डाल दे फ्रेंड्स, मैं उनको हल करने की कोशिश करूँगा और कल सुबह या फिर कल शाम तक आपके लिए दूसरा वीडियो प्रोवाइड करवा दूँगा। अगर आप मेरे पास में क्वेश्चन आए तो फ्रेंड्स, अभी तक मेरे पास में यही क्वेश्चन आए हैं तो इनका मैंने आपको सोल्यूशन कर दिया है फ्रेंड्स। Thank you.